How are you? I think all are fine. हरियाणा कौशल रोजगार निगम के कई दिन हो गए मैसेज आते हुए कि मैम फ्रेशर एलिजिबल हैं कैंडिडेट्स के लिए जो है साइट ओपन हो रही है, ये बताया जा रहा है। तो देखो, आप ऐसे ही किसी चीज़ पर ध्यान मत दिया करो, यहाँ पर जो है आप जाओगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। देखो, अब हम ट्राई करके भी देखते हैं कि ऐसी साइट ओपन नहीं हो रही है। फ्रेशर्स के लिए अभी रजिस्ट्रेशन जो है, इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा और उसके लिए मस्ट है आपकी जो है फैमिली आईडी। फैमिली आईडी को आप यहाँ पे जो है फिल करते हो, जैसे हमने जो है फैमिली आईडी ये फिल की मान लो, तो ये फैमिली आईडी यहाँ पे रजिस्टर ही नहीं है। तो इसका मतलब सबसे मस्ट होगा आपको फैमिली आईडी जो है बनवानी होगी, अगर आपने अभी तक फैमिली आईडी नहीं बनवाई है। वैसे तो घर घर जाके ये काम करवाया जा रहा था सिटीजन रिसोर्स इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट्स के द्वारा, सभी की फैमिली आईडी बनवानी बहुत ही ज़रूरी थी, लेकिन अगर आप रह गए हो तो आप ज़रूर बना बनवाइएगा, क्योंकि अगर फ्रेशर्स का इन केस अगर आता है बनवाना तो मस्ट हो जाती है आपकी फैमिली आईडी। तो जैसे अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं किसी की फैमिली आईडी है भाई, आ, ऐसे शो नहीं करेंगे, एक मिनट रुको। देखो, जब हमने फैमिली आईडी डाली तो यहाँ पे आ गया do you have any prior work experience in department board corporation statutory body commission authority of government of India. अगर आपकी है तो आप यस कर सकते हो, और अगर आप फ्रेशर हो तो आप नो ही करोगे, जाहिर सी बात है। तो नो करते ही यहाँ पर जो है do you have any prior work experience in you are not eligible to register in the site. It means अभी तक जो है सिर्फ और सिर्फ जिनको एक्सपीरियंस है department board corporation statutory board commission authority of government of India, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं के लिए ओपन हुई है, फ्रेशर्स के लिए ओपन अभी तक नहीं हुई है। और जब भी होगी तो आपको उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी, तो डरने की ज़रूरत नहीं है। ये ऐसा नहीं होगा कि भाई आज ओपन हो गई कल बंद होगी, जी नहीं, इसके लिए टाइम पीरियड दिया जाएगा। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है कि भाई अगर वैकेंसी निकलेगी और हमारा रजिस्टर रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तो हमें जॉब नहीं मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। अगर फ्रेशर्स के लिए इन केस अगर जॉब मिलती है तो आप सभी के लिए इसका जो सफिशिएंट टाइम पीरियड है वो गिवन होगा, और जब भी इसका अपडेट कोई इन्फॉर्मेशन आएगी आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। ठीक है, तो अगर आपका एक्सपीरियंस है तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, इनकेस आप अप्लाई नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये जो है ये साइट है, अगर आपका एक्सपीरियंस है तो यहाँ से आप अपना नेम रजिस्टर करवा सकते हो। जब भी जॉब मिलेगी, जब भी कोई वैकेंसी निकलेगी तो आपके पास इंफॉर्मेशन इसकी दे दी जाएगी। तो फ़िलहाल ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है हरियाणा के कुशल रोज़गार निगम की तरफ से कि भी फ्रेशर एलिजिबल है।
जब भी आएगी आपको उसकी अपडेट इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूले, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स के बार बार मैसेज आ रहे थे और हमने जब नो का रिस्पॉन्स दिया तब भी ये आ रही थी कि नहीं मैम कह रहे हैं कि ओपन हो गई है, ओपन हो गई है। तो देखो अब हमने आपको इसीलिए स्पष्ट साइट से दिखाया है कि अभी तक ओपन नहीं हुई है, ताकि आपको समझ में आ जाए कि हाँ सही कह रही है मैम। कई बार इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं जिनका जवाब देना मुश्किल हो जाता है। So thank you so much. और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और कमेंट बड़े ही सोच समझ के कीजिए करिए, ऐसे नहीं कि आपके हाथ में मोबाइल है तो कुछ भी लिख दिया। So thank you.